पॉलिवुड का सत्तर से अश्टी का वो दोर जब हिंदी गानों की बहार हुआ करती थी इसी के बीच जब मनोज कुमार की देशभक्ती से जुड़ी फिल्में आई लोग मनोज कुमार की फिल्मों से इतने परभावित हुए कि उन्होंने मनोज कुमार की जगा भारत कुमार के नाम से पुकारने लगे लेकिन उसी दोर में एक ऐसा एक्टर भी हिंदी सिनेमा जगत में आया जिसमें लोग मनोज कुमार को देखने लगे और वो और कोई नहीं बलकि मनोज कुमार के भाई राजीब गोस्वामी थे जिन्हें फिल्म पैंटर बाबू से पहचान मिली लेकिन अपनी ही भाई की नकल करना उनको इतना भारी पड़ गया कि इस फिल्म के बाद मानो उनका करियर डूब गया तो आईए जानते हैं आखिर कि हमने आपको बताया इनके बड़े भाई मनोज कुमार हैं और इनकी बेहन का नाम नीलम गोस्वामी है जिनकी शादी फिल्म डायरेक्टर अशोग भूशन से हुई थी जिन्होंने सूपर हिट फिल्म सिडनी के साई बाबा बनाई थी मनोज कुमार और राजीब गोस्वा ने भी हिंदी स्नेमा में अपना कदम रखा लेकिन सबसे ज्यादा सफलता अगर किसी को मिली तो वो थे मनोज कुमार हाला कि राजीब गोस्वामी की बात करें तो कहा जाता है कि इन्हें पेंटर बाबु के बात किसी भी फिल्म में पहचान नहीं मिली सिर्फ और स्रिफ प एक्टिंग करतें उनकी तरह बोल चाल हर चीज नकल करने लगे जिस वजह से दर्शकों ने उन्हें ना पसंद किया और धीरे धीरे इनका करियर ढलता चला गया इनकी इस छोटी सी गलती ने इन्हें पूरे तरह से डुबा दिया हाला कि मनोज कुमार ने अपने छोटे भा लेकिन राजिव गोस्वामी का नाम मानू अंधेरे में कहीं गुम हो गया हाला कि अगर बात की जाए इनके आज के बारे में तो अफसोस आज ये हमारे बीच नहीं है मनोज कुमार के भाई राजिव गोस्वामी का निधन 24 फरवरी 2004 को ओखला में हुआ था तो दोस्तों अ अगली वीडियो में तब तक अपना ध्यान रखिए और हमारा इंतिजार कीजिए